हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्मृति एंड आज से हम द Hindu न्यूज़पेपर का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। देखिए, द Hindu न्यूज़पेपर जो है ना, उसकी लैंग्वेज काफ़ी डिफ़िकल्ट मानी जाती है। इसको पढ़ने में ऐसा नहीं है कि इंग्लिश बहुत ही अच्छी होनी चाहिए इनके आर्टिकल्स में समझने के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। इसीलिए इसको इजी बनाने के लिए हम इस डिस्कशन को स्टार्ट करेंगे। देखिए, आज है डेट टेंथ ऑफ जुलाई 2023। यहाँ मैं आर्टिकल्स को बहुत ही लेमैन लैंग्वेज में समझाऊंगी। देखिए, पहला आर्टिकल जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड। डब्ल्यूटीओ में एक बॉडी है जिसका नाम है डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी। यहाँ पे जब ट्रेड वॉर मतलब ट्रेड डिस्प्यूट होता है दो कंट्रीज के बीच में, तो वो डिस्प्यूट कहाँ जाता है? इस बॉडी के पास, डीएसएस। तो जो डीएसएस है इसमें क्या हो रहा है ना, इसके अपॉइंटमेंट्स में, इसकी फंक्शनिंग में कुछ डिलेज आ रहे हैं। तो इधर पे हम समझेंगे कि ये डिलेज क्यों आ रहे हैं और क्या प्रॉब्लम्स है इधर पे। दूसरा आर्टिकल हम समझेंगे अन्न भाग्य की स्कीम के बारे में। ये स्कीम कर्नाटका में चलाई जा रही है स्टेट के द्वारा। तो जो पीडीएस स्कीम है जो सेंट्रल गवर्नमेंट चला रही है, उसमें क्या क्लैशेस आ रहे हैं अन्न भाग्य स्कीम में और उसमें क्या प्रॉब्लम्स भी हैं, इस आर्टिकल में हम इसको जानेंगे। तीसरा आर्टिकल है करेंसी वॉर से रिलेटेड। जो करेंसी वॉर जैसे डॉलर हो गया और चाइना का रेनमिनबी यानी चाइनीज युआन जो है, इन दोनों के बीच में क्या वॉर हो रही है, इस आर्टिकल में हम इसको अच्छे से समझेंगे। चौथा आर्टिकल हमारा है यूएस और यूक्रेन से संबंधित। यूक्रेन जो वॉर है अभी रशिया के साथ में, तो यूएस जो है ना उसको बहुत सारे अम्यूनिशंस भेज रहा है। और यूएस पहले बोलता था कि एक पर्टिकुलर टाइप का जो अम्यूनिशन है हम इसको यूज़ करने को प्रेफर नहीं करेंगे, एंड बहुत सारी कंट्रीज़ ने उसको बैन भी कर रखा है। लेकिन अब उसने अपने ही बात पे यू टर्न लिया है और यूक्रेन को वो वेपनाइज कर रहा है उन्हीं अम्यूनिशन से। तो चलिए आर्टिकल्स हम स्टार्ट करते हैं आज का। सबसे पहला आर्टिकल है डब्ल्यूटीओ से रिलेटेड। इस आर्टिकल का कॉन्टेक्स्ट क्या है? देखिए, जो ये बॉडी है ना, डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम, यहाँ पे अभी करंट स्टेट क्या है, क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं, यूएस ने इस बॉडी पे कैसे ब्लॉकेड बना के रखा है, क्या रुकावट बना के रखी है, ये कॉन्टेक्स्ट है इस आर्टिकल का। आगे आर्टिकल में पढ़े, सबसे पहले हम बेसिक्स की बात कर लेते हैं। क्या बेसिक्स? देखिए, आप जानते हैं जो डब्ल्यूटीओ है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये फाउंड करी थी 1995 में। ये कौन सा पीरियड था? जब कोल्ड वॉर ख़त्म हो चुकी थी एंड सोवियत यूनियन कोलैप्स हो चुका था, जो कि कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी को प्रेफर करता था। अब यहाँ पे कौन सी आइडियोलॉजी हेजिमन हो चुकी थी? वो थी कैपिटलिस्ट। तो यहाँ पे न्यू लिबरल पॉलिसीज आ चुकी थी जो कि डिपेंडेंट थी ट्रेड पे। तो ये ट्रेड को रेगुलेट करने के लिए इस बॉडी का, इस बॉडी को फाउंड किया गया। लेकिन इस बॉडी को किस बेसिस पे फाउंड किया गया कि भैया यहाँ पे कंसेंसस होने चाहिए, मतलब जितने भी फैसले होंगे सारी कंट्रीज उस पर अग्री होनी चाहिए। इस बेसिस पे डब्ल्यूटीओ को फाउंड किया गया था। डब्ल्यूटीओ के अंदर एक बॉडी बनाई गई, एक सिस्टम बनाया गया जिसका नाम था डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम। ये ना दो टायर में होता है इसका स्ट्रक्चर। पहला टायर ये होता है जब दो कंट्रीज आपस में उनके ट्रेड डिस्प्यूट हो जाता है तो ये एक पैनल के पास जाती हैं। ये ऐसे आप समझ सकते हैं जैसे कोर्ट हो गया, कोर्ट में जब जैसे हम लोग के बीच में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है तो हम कहाँ जाते हैं? कोर्ट में जाते हैं। ऐसे ही यहाँ पे हम पैनल के पास जाती हैं जब कंट्रीज़ के बीच में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है ट्रेड रिलेटेड। यहाँ पे मान लीजिए कोई डिसीजन निकला, अब इस डिसीजन से ना वो कंट्रीज खुश नहीं है, तो जो सेकंड जहाँ पे अपील किया जाएगा वो होती है आपकी एपेलेट बॉडी। यहाँ है, ये है आपकी एपेलेट बॉडी। समझ में आया? अब ये जो एपेलेट बॉडी है ना, ये सेवन मेंबर्ड बॉडी होती है। यहाँ पे जो जुडिशल्स अपॉइंट किए जाते हैं वो सारी कंट्रीज मिलके वोट करते हैं। वोटिंग सिस्टम कैसा होता है? यहाँ पे two third of the majority जो वोटिंग होती है उससे इनको अपॉइंट किया जाता है। समझ में आया? अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो रही है ना, जो यूएस है, एक सेकेंड, हाँ, जो यूएस है वो ये कह रहा है कि ये जो डीएसएस है और उसकी जो एपेलेट बॉडी है ये ना अपने दायरे से बाहर जा रही है, अपने दायरे से बाहर जा रही है। अब उसका कहने का मतलब क्या है? मतलब जो उसको जिस रोल के लिए रखा गया था, रोल उसका क्या था कि दो कंट्रीज़ के बीच में अगर कोई डिस्प्यूट है वो पैनल के पास जा रहा है, पैनल अगर जो डिसीजन दे रहा है वो सही से मतलब उन कंट्रीज़ को ठीक नहीं लग रहा है, तब जाके वो एपलेट के पास जा रहा है। तो ये जो रोल है ये ठीक से नहीं निभा रहा है।
और वो क्रिएट कर रहा है नए बाइंडिंग रूल्स। कैसे? देखिए, जो एक ना जब डब्ल्यूटीओ की ये बॉडी बनाई जा रही थी तो एक डिस्प्यूट सेटलमेंट अंडरस्टैंडिंग साइन हुई थी, मतलब एक टाइप का ये चार्टर है। यहाँ पे क्या हो रहा है, इस चार्टर में कुछ रूल्स लिखे गए हैं। तो यूएस ने इस चार्टर का सहारा लेते हुए ये कहा है कि the dispute settlement system of the WTO is a central element. वो मान रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जो कि सिक्योरिटी देता है एंड प्रिडिक्टेबिलिटी देता है मल्टीलैटरल ट्रेडिंग सिस्टम को। मतलब कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बॉडी है, अपना रोल इसको प्ले करना चाहिए, लेकिन ये ऐसा नहीं हो सकता ये खुद के रूल्स नए नए बनाए। अब जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं समझाती हूँ कि मान लीजिए इंडियन कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट मान लीजिए, ये पहले भी वर्डिक्ट्स देता था, ठीक है, इसने कोई वर्डिक्ट दिया किसी केस में, मान लीजिए इसका है वर्डिक्ट वन, दूसरा केस आया जिसमें सिमिलर केस है, जिसका जो एजेंडा है वो थोड़ा-थोड़ा सिमिलर है, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, ये वाला जो वर्डिक्ट है यहाँ पे इस्तेमाल करता है, ठीक है, केस टू में। समझ में आया? तो ये जो प्रेसिडेंट सेट कर रखा है ये ऑल ओवर इंडिया सेम हो जाता है। फिर जो ये वर्डिक्ट होता है ये सुप्रीम कोर्ट इंप्लीमेंट करवाता है थ्रू आउट द कंट्री, सारे हाई कोर्ट्स में सब जगह ये वर्डिक्ट इंप्लीमेंट होता है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है ना कि जो ये बॉडी है ये भी ऐसी कर रही है कि जो इसने वर्डिक्ट दे दिया है, अगर सिमिलर टाइप का डिस्प्यूट आ रहा है नेक्स्ट टाइम, तो वही जो पुराना वर्डिक्ट है वो चिपका देता है उसमें। तो यूएस को इस चीज़ से प्रॉब्लम है। यूएस कह रहा है कि ये जो तुम वर्डिक्ट को बाइंड कर रहे हो ये गलत है, तुम्हारे पहले से कुछ स्टेटेड, अ, तुम्हारे नियम हैं उनको ही फॉलो करो और कंसिस्टेंसी को मेंटेन करो। समझ में आया यूएस का क्या कंसर्न है? इस, अ, जो आर्टिकल है इसमें है ना ऑथर ने आर्ग्यू भी किया है कि कुछ जैसे कोर्ट्स हो गए, जैसे इंटरनेशनल कोर्ट हो गया या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस हो गया, यहाँ पे भी हमने देखा है कि काफ़ी बार ऐसा किया जाता है कि पहले कुछ वर्डिक्ट्स दिए, उनको बेस माना गया और जो सिमिलर केस आया उसको हमने यहाँ पे वर्डिक्ट को एज it is they दिया है। तो यहाँ पे वो ये बात कर रहे हैं, लेकिन आर्टिकल में जो ऑथर है उन्होंने ये बात कही है कि कंट्रीज, जो डब्ल्यूटीओ की जो कंट्रीज हैं वो अडॉप्ट कर लें एक स्टेटमेंट को कि हाँ भैया, जो ये एपेलेट बॉडी की रूलिंग्स होंगी वो कोई प्रेसिडेंट को सेट नहीं करेंगी। ये ऑथर सजेस्ट कर रहा है कि डब्ल्यूटीओ की जितनी भी कंट्रीज हैं वो स्टेटमेंट को अडॉप्ट कर ले कि जो एपलेट बॉडी की रूलिंग्स है वो प्रेसिडेंट्स क्रिएट नहीं करेंगी। लेकिन यूएस इस चीज, इस चीज़ से भी सेटिस्फाई नहीं होगा। अभी समझते हैं क्यों। पहले हम कुछ और जान लेते हैं कि बाकी कंट्रीज़ कह क्या रही हैं। बाकी कंट्रीज़ का भी तो स्टैंड ज़रूरी है। देखिए, बाकी कंट्रीज़ ये कह रही हैं कि वो भी इस बात से हाँ भर रही हैं कि कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है डब्ल्यूटीओ के अग्रीमेंट्स में। इंटरप्रेट जो भी हो रहा है डिसीजन, उसमें कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, जो कि एपलेट बॉडी ने काफ़ी बार ट्राई भी किया है इसको कंसिस्टेंट रखने का। अब यहाँ पे हम जानेंगे कि यूएस ऐसा क्यों चाह रहा है। यूएस इस वाले मुद्दे से, जो स्टेटमेंट वाला मुद्दा है, उससे अग्री क्यों नहीं होगा, उससे खुश क्यों नहीं होगा? क्योंकि यूएस का जो टारगेट है ना वो तो कुछ और ही है। समझते हैं यहाँ पे, बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। यूएस चाह रहा है कि जो ये ट्रेड मल्टीलैटरलिज्म जो चल रहा है, मतलब जो भी ट्रेडिंग चल रही है, उसको डी जुडिशलाइजेशन कर दिया जाए। इसका मतलब समझ में आया? इसका मतलब ये है कि डब्ल्यूटीओ जो देख रहा है ट्रेड डिस्प्यूट्स को, अब वो ना देखे। समझ में आया? इसका ये कहने का मतलब है कि यूएस अपने ट्रेड से रिलेटेड जितने भी डिसीजंस हैं खुद का कंट्रोल लेना चाहता है। इसका रीज़न सबसे बड़ा कौन बताएगा? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यहाँ पे पॉज करके देखिए, इसका सबसे बड़ा रीज़न है चाइना। चाइना की बढ़ती हुई पावर को चैलेंज करना चाहता है यूएस, क्योंकि आप भी जान रहे हैं कि चाइना कैसे यूएस को चैलेंज कर रहा है अपने ट्रेड से, अपनी करेंसी से। तो यूएस उसको काउंटर करना चाहता है, उसको कंटेन करना चाहता है। इसीलिए यूएस ये चाहता है कि एपेलेट बॉडी का अपॉइंटमेंट हो ही ना। ये रीज़न जाना आपने? एंड उसकी भी जो, अ, थिंकिंग है वो अपने हिसाब से ठीक है, यूएस की यूएस के हिसाब से ठीक है। देखिए, राइटर बात कर रहे हैं कि सोल्यूशन क्या हो सकता है। एक सोल्यूशन राइटर ये देता है कि टू वोट, एक second, to vote on appointment of appellate body members at a WTO meeting.
लेकिन राइटर आखिरी में ये क्वेश्चन आप पे ही छोड़ देता है, जब आर्टिकल पढ़ोगे वो आप पे छोड़ देता क्या ये चीज़ भी यूएस को खुश करेगी? मुझे तो लगता है नहीं करेगी। आप क्या सोचते हो? कमेंट बॉक्स में बताना। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल को हम डिस्कस करते हैं। दूसरा आर्टिकल है अन्न भाग्य को लेके। ये अन्न भाग्य ना कर्नाटका की एक स्कीम है। कर्नाटका में इलेक्शंस हुए थे जहाँ पे कांग्रेस ने जीता था और जो उनका एजेंडा था कि हाल फ़िलहाल जो पीडीएस स्कीम चल रही है जहाँ पे पाँच किलो राइस, पाँच किलो वीट हाउस होल्ड्स को दिया जा रहा है, उसके एडिशंस में हम और राइस देंगे और वीट देंगे। ये है अन्न भाग्य स्कीम। तो सिंपल सा ये कॉन्टेक्स्ट है जो हमने डिस्कस किया और आर्टिकल ये कह रहा है कि कांग्रेस पार्टी का जो ये डिसीजन है, ये विजन है, ये बहुत ही छोटा है। क्यों? राइटर ये कह रहे हैं कि क्या करोगे राइस और वीट देके? पहले से उनको पाँच किलो राइस, पाँच किलो वीट मिल रहा है, तुम और राइस और वीट देके क्या करोगे? इसके अलावा उन्होंने सॉल्यूशंस भी दिए हैं कि कांग्रेस को बड़ा विजन रखना चाहिए, सिर्फ राइस और वीट पे नहीं टिका रहना चाहिए, पल्सेस, ऑयल, मिलेट्स, इन सारी चीज़ों को भी ध्यान में रखना चाहिए। सेकंड है कि ये जो पीडीएस स्कीम जो चल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट की, इसमें शॉर्ट कमिंग्स क्या हैं? देखिए, पीडीएस स्कीम आप जानते हैं कि राइ, राइस और वीट को बांटने में काम आती है, जो कि मान लीजिए जो बिलो पॉवर्टी जो लाइन होती है उसके नीचे जो लोग होते हैं उनके लिए राइस और वीट फूड ग्रेन्स जो होते हैं उनको बांटा जाता है इस स्कीम के अंतर्गत। कोविड नाइन्टीन के दौरान इस स्कीम ने काफ़ी लाभ पहुंचाया लोगों के लिए, जहां सारे काम बंद हो चुके थे, लोग पॉवर्टी से मर रहे थे, हंगर से मर रहे थे, तब ये स्कीम काफ़ी काम आई थी। लेकिन ये बोल रहे हैं कि जो ये पीडीएस स्कीम जो है बहुत से स्टेट्स में सही काम नहीं कर रही है। कैसे? कि सिर्फ और सिर्फ इस स्कीम में राइस और वीट दिया जा रहा है, पल्सेस यानी दाल और ऑयल को नहीं दिया जा रहा है, जो कि न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, जो दाल होती है मैं मानती हूँ अगर ज़्यादा न्यूट्रिशन नहीं तो बल्कि राइस के जो आ, मतलब अकॉर्डिंग है वैसा ही न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है। इससे क्या होगा ना, डाइवर्सिफिकेशन होगा फूड में, फूड इनटेक जो होगा आपका डाइवर्सिफाइड होगा और आप सिर्फ और सिर्फ वीट और राइस पे डिपेंडेंट नहीं होगे।
अब इस चीज़ को उसमें क्या हो रहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन कवर नहीं हो पा रही थी। तो एनएफएसए जो नेशनल फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट जो आया, इसने है ना अप्रोच तो बढ़ा दी, मतलब एक्सपेंड तो किया है, लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है। इसने एक्सपेंड कैसे किया? इसने ना राशन कार्ड्स दिया है, इसने बोला है कि जो 50 percent of the urban areas में जो लोग हैं और 75 percent of the rural rural area में जो लोग हैं उनको भी पीडीएस स्कीम के अंडर कवर किया जाए। लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें ये प्रॉब्लम है कि जो ये लोग डेटा ले रहे हैं ना बीपीएल के लोगों का, वो 2011 के सेंसस के ऊपर ले रहे हैं। मतलब 2021 का तो अभी सेंसस हुआ नहीं है, तो 2011 में जितने भी लोग थे बीपीएल में उसके अकॉर्डिंग ये डेटा ले रहे हैं। अब आप समझ सकते हैं कि तब की पॉपुलेशन आपकी पॉपुलेशन में कितना डिफरेंस है और कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई है कोविड के दौरान, कितने लोग बीपीएल में पुश कर दिए गए हैं। तो ये जो डेटा है और ये जो मिसिंग हो रहा है ये अभी इसमें काउंट नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं अभी भी पीडीएस का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। ये समझ में आया कि एनएफएसए का इशू क्या है। अब क्या हुआ ना, एक स्कीम है open market sale scheme. Open market sale scheme ये क्या कहती है कि मान लीजिए जो आपकी फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया है, ये आपकी सेंट्रल अथॉरिटी होती है जो फ़ूड ग्रेन्स को प्रोक्योर करती है, रखती है, और जैसे ही मार्केट में डीस्टेबलाइज होता है, मतलब कमी आती है, तो ये तब उन फूड ग्रेन्स को निकाल देती है मार्केट को स्टेबलाइज करने के लिए। तो ये क्या करती है ना, इस स्कीम के अंतर्गत ये मार्केट में अपने जो एक्स्ट्रा फूड ग्रेन्स है उनको निकालती है, जिस जो है ना स्टेट गवर्नमेंट्स खरीदती हैं, मार्केट प्राइस पे ही खरीदती हैं, ये याद रखना। ऐसा नहीं है कि उनको एमएसपी में मिल रहा है, नहीं नहीं, इनको मार्केट प्राइस पे ही खरीदना पड़ता है। जो पीडीएस स्कीम के दौरान मतलब जो गैप्स आ रहे हैं, मतलब सारे लोगों के पास पीडीएस स्कीम से नहीं पहुंच पा रहे फूड ग्रेन्स या कम पहुंच पा रहे हैं, तो ये जो स्कीम है ना, स्टेट गवर्नमेंट्स इस स्कीम के अंतर्गत इसको फुलफिल करती है, इस गैप को फुलफिल करती है। अब क्या हुआ ना, सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस स्कीम को बंद कर दिया। सरकार ने अब बोला कि जो एफसीआई है वो अब डायरेक्ट जो फूड ग्रेन्स है वो मार्केट में बेचेगी, मतलब अब स्टेट गवर्नमेंट्स इसको नहीं खरीद सकती डायरेक्टली एफसीआई से।
देखो बात तो सेम हो रही है ना, स्टेट गवर्नमेंट इसको खरीद रही है मार्केट प्राइस में, एफसीआई भी मार्केट में बेच रहा है मार्केट प्राइस में, लेकिन सरकार ने बोला नहीं नहीं नहीं, स्टेट गवर्नमेंट नहीं खरीदेगी, हम डायरेक्ट मार्केट को बेचेंगे। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी? देखो इसमें प्रॉब्लम ये आएगी कि यहाँ पे जो ट्रेडर्स खरीदेंगे ना इसको, और जब ये बेचेंगे कस्टमर्स को, वो इधर पे अपना प्रॉफिट मार्जिन ना काफ़ी हाई रख लेंगे, मतलब जो लाभ है वो कस्टमर तक नहीं पहुंचाएँगे और प्रॉफिट मार्जिन अपने पास रख लेंगे। समझ में आया? स्टेट गवर्नमेंट लेकिन अगर ये काम कर रही थी तो स्टेट गवर्नमेंट लाभ सब तक पहुंचा रही थी, बल्कि सस्ते में और बेच रही थी। लेकिन यहाँ पे इन्होंने ये स्कीम को बंद कर दिया है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिसकंटिन्यू, डिसकंटिन्यू कर दिया है और प्राइवेट ट्रेडर्स को अब बेचने के लिए कह रहे हैं। तो देखिए वे फॉरवर्ड क्या हुआ? वे फॉरवर्ड ये हुआ है कि जो ये वाली स्कीम है आपकी अन्न भाग्य योजना और पीडीएस, इसमें यह है कि डाइवर्सिफिकेशन करो फूड ग्रेन्स का, पल्सेस भी दो, ऑयल भी दो, मिलेट्स भी दो। ऑथर का ये कहना है कि जो मिलेट्स हैं, कर्नाटका उसका मेजर ग्रोइंग स्टेट है, मतलब काफ़ी मिलेट्स उगता है। तो इससे क्या होगा ना, सिर्फ और सिर्फ गरीबों को फ़ायदा नहीं होगा, बीपीएल के लोगों को फ़ायदा नहीं होगा, सिर्फ फार्मर्स को भी फ़ायदा होगा, क्योंकि उनको बूस्ट मिलेगा मिलेट्स को उगाने के लिए। आप जानते हैं काफ़ी कि मिलेट्स के कितने सारे फ़ायदे हैं, पेस्ट रेजिस्टेंट है, ड्राउट रेजिस्टेंट है, तो इसके काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा जो है ना वो करेंसी से रिलेटेड है कि, अ, जो यूएस का डॉलर है और चाइनीज़ का रेनमिनबी है। देखिए कॉन्टेक्स्ट क्या है इस आर्टिकल का। ये आर्टिकल कह रहा है कि जो इंडिया रशिया से अभी जो ऑयल इंपोर्ट कर रहा है ना, तो उसका जो पेमेंट है इंडिया डॉलर के रूप में नहीं दे रहा है, इंडिया उसका पेमेंट किस फॉर्म में कर रहा है, युआन यानी रेनमिनबी के बेसिस पे। अब इससे क्या प्रॉब्लम है, इंडिया ऐसा क्यों कर रहा है? देखिए इंडिया, अ, रशिया है ना, रशिया पे लगे हैं सैंक्शंस, मतलब रशिया से कोई भी ट्रेड नहीं कर सकता है। लेकिन इस सैंक्शन से हट के इंडिया अगर ऑयल इंपोर्ट कर रहा है रशिया से, तो उसको एक कॉमन करेंसी लेनी पड़ेगी, कॉमन करेंसी के थ्रू ट्रेड करना पड़ेगा, क्योंकि डॉलर अब यहाँ पे काम नहीं करेगा। तो इंडिया ने खुद ही चूज़ कर लिया कि हाँ चलो हम रेनमिनबी को चूज़ करते हैं, हम इससे आपका पेमेंट करेंगे। तो इससे इश्यूज आए हैं, वो हम समझेंगे कि हाँ इंडिया का इंटरेस्ट कैसे हैम्पर होगा। देखिए इंडिया जो है ना एस्पायर कर रहा है अपनी करेंसी को यानी रुपी को इंटरनेशनलाइज करने के लिए।
इंटरनेशनलाइजेशन ऑफ करेंसी का मतलब है जैसे ये जितनी भी करेंसीज हो गई ना, डॉलर हो गया, रैंड में भी हो गया, और भी जितनी पांच करेंसीज जो हैं, ऐसे ही इस चीज़ में एंटर करने की कोशिश कर रहा है इंडिया कि हमारी भी करेंसी इस्तेमाल हो वर्ल्ड ट्रेड में। समझ में आया? तो इस चीज़ में ये जो इंडिया ने डिसीजन लिया है रेनमिनबी को यूज़ करने में, तो उस वो है ना इंडिया का इंटरेस्ट हैम्पर करेगा। अब ये बात वही सेम आ गई है जो मैंने आपको समझाया कि रशिया यूक्रेन की वॉर की वजह से यूएस ने सैंक्शंस लगा दिया, जिसकी वजह से इंडिया ने सोचा कि चलो हम अब इसमें चूज़ करेंगे। लेकिन इसके रेपरकशंस क्या होंगे? देखिए चाइना ना वैसे ही चाहता है कि हम अपना डोमिनेंस पूरी वर्ल्ड में अपना डोमिनेंस हो, मतलब चाइना का डोमिनेंस हो। लेकिन इंडिया हर वक्त आप जान भी रहे हैं कैसे काउंटर करने की कोशिश कर रहा है। क्वाड ज्वाइन करी, अपनी करेंसी को भी इंटरनेशनलाइज करने की कोशिश कर रहा है, यूएस से अपने संबंध अच्छे बढ़ा रहा है। लेकिन जो इंडिया का ये वाला स्टेप है ना, ये कहीं ना कहीं चाइना को और डोमिनेट कर रहा है, मतलब चाइना और डोमिनेट करे ये उसको आगे की तरफ बढ़ा रहा है। समझ में आया? और लेकिन एक प्रॉब्लम भी है, जैसे मान लीजिए डॉलर आप जानते हैं महंगा है थोड़ा और रेनमिनबी थोड़ा सा सस्ता है, तो माना कि जो ऑयल इंपोर्ट्स हो रहे हैं हमारे वो थोड़े सस्ते हो रहे हैं, लेकिन आर्टिकल में ये कहना है कि जैसे बड़ी-बड़ी जैसी कंपनीज़ हैं, रिलायंस हो गई या और भी जितने भी ऑयल इंपोर्टिंग कंपनीज़ हैं, ये फ़ायदा ना उनके पास जा रहा है, उसका ना ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं हो रहा है। मतलब जो लास्ट जो है, मतलब कस्टमर्स जो हैं उधर तक उनका फ़ायदा नहीं पहुंच रहा है, और जो ट्रेडर्स हैं जैसे रिलायंस जैसी कंपनी होगी उनके पास जो प्रॉफिट का मार्जिन है काफ़ी ज़्यादा हो रखा है, तो इससे ये प्रॉब्लम आ रही है। कंक्लूजन ये है कि ये जो डिसीजन है इंडिया के बेस्ट इंटरेस्ट में नहीं है, और इसका जो प्रॉब्लम है मतलब जो रेपरकशंस हैं यूएस डॉलर से शिफ्ट होके रेनमिनबी के पास जाकर उसके इम्पैक्ट्स अच्छे नहीं हो सकते हैं इंडिया के लिए, क्योंकि चाइना फिर है ना इंडिया को फोर्स करेगा कि कल को जो तुम हमारे साथ ट्रेड कर रहे हो ना उसका भी पेमेंट तुम हमारी करेंसी से करोगे, समझ, क्योंकि तुम यूएस से जब ऑयल इंपोर्ट कर रहे हो तो तुम युआन इस्तेमाल कर रहे हो, रेनमिनबी इस्तेमाल कर रहे हो, तो हमारे साथ जो ट्रेड कर रहे हो जो मेरी ही करेंसी है तुम डॉलर में कर रहे हो, तो चाइना है ना इंडिया को फोर्स कर सकता है कि तुम अब युआन ही इस्तेमाल करो। समझ में आया article? Last article is about Ukraine.
एक सेकेंड, देखिए बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने ना क्लस्टर म्यूनिशंस भेजे हैं यूक्रेन में। अब आप सोचो कि ये क्लस्टर म्यूनिशंस क्या होते हैं। वैसे कि हम जैसे जानते हैं कि यूएस है ना वेपनाइज कर रहा है यूक्रेन को रशिया के अगेंस्ट फाइट करने के लिए, तो ऐसे ही कुछ वेपन्स होते हैं क्लस्टर म्यूनिशंस। अभी क्लस्टर म्यूनिशंस क्या होता है, जैसे मान लीजिए एयर स्ट्राइक के थ्रू इसको भेजा गया, एक बॉम्ब टाइप का फेंका गया। ये जो बॉम्ब होते हैं ना, ये छोटे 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 हो जाते हैं कई जगह जाके। अब जैसे ये भेजा गया, अब यहाँ पे मान लीजिए सिविलियंस रह रहे हैं और यहाँ पे मान लीजिए मिलिट्री के जो भी इस्टेब्लिशमेंट्स हैं वो वो हैं, तो ये ना डिफ्रेंशिएट नहीं करेगा कौन सा सिविलियन है कौन सा मिलिट्री है। तो जब ये एक्सप्लोड होंगे तो सिविलियंस भी कॉम्प्रोमाइज़ होंगे इसमें। इसकी एक और प्रॉब्लम है कि जितने भी छोटे छोटे वॉर्म्स हैं ना, हो सकता है वो उस टाइम पे ना एक्सप्लोड ना हो, ये है ना ज़मीन पे ऐसे की ऐसे पड़े रहे हैं। अब उससे क्या प्रॉब्लम होगी, हो सकता है वो थोड़ी देर तो ऐसे डॉर्मेंट डले रहें लेकिन बाद में विस्फोट हो। अब इसको कोई मान लीजिए अभी तो पता नहीं है ये क्या है, कोई भी इस पे चल दे या कुछ भी इसको टॉय समझ के उसको उठा ले तो कितना ज़्यादा नुकसान करेगा, समझ में आया। तो ये जो है ना क्लस्टर म्यूनिशंस, इसको काफ़ी कंट्रीज़ ने इसको बैन कर रखा है और यूएस ने भी इसको बैन कर रखा था। और यूएस ने तो ये भी बोला था कि ये इसका यूज़ करना काफ़ी गलत है, लेकिन यूएस ने अब यू टर्न लिया है अपने ही डिसीजन से एंड यूक्रेन को इन क्लस्टर म्यूनिशंस प्रोवाइड कर रहा है। और ये जो आर्टिकल है ना, ये हाईलाइट कर रहा है कि यूक्रेन जो प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस फेस कर रहा है रशिया से, उसमें और भी क्या चैलेंजेस आ रहे हैं, यूक्रेन और भी कौन से चैलेंजेस फेस कर रहा है। देखिए वेस्ट ना यूक्रेन की पूरी हेल्प कर रहा है रशिया के अगेंस्ट फाइट करने के लिए, और इसीलिए वो इंश्योर कर रहा है कि हम यूक्रेन को अच्छे से अच्छे वेपन भेज सकें। लेकिन रशिया के पास तो है ना इन वेपन्स की ऑलरेडी इंडस्ट्रियल बेस है।
अब आप समझ सकते हैं कि जिसके पास खुद ही प्रोडक्शन हो और यहाँ ये बेचारा मांग रहा है, इसके पास आ रहे हैं, तो डिफरेंस तो होगा ना यार। ये प्रोड्यूस कर रहा है, जब चाहे इसको ये अच्छे से अच्छे वेपन्स ये मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो रशिया के पास इस चीज़ का एज है वेपन्स का। यूएस या वेस्ट जितने भी वेपन्स भेज ले, लेकिन उससे कुछ नहीं होने वाला। अभी आर्टिकल डिस्कस कर रहा है कि यूक्रेन ना थोड़े थोड़े जो विक्ट्रीज हासिल करी या थोड़े थोड़े जो भी उसके एरियाज रशिया ने उस वॉर के दौरान अपने अंडर ले लिए थे, तो थोड़े यूक्रेन ने उनको वापस लेने की कोशिश करी, लेकिन रशिया ने ना वहाँ पे एक वॉल क्रिएट कर दी, मतलब यहाँ पे अपना डिप्लॉयमेंट कर दिया, जिसके कारण अब यूक्रेन है ना अपने जितने भी एरियाज हैं वापस नहीं ले सकता। समझ में आया? इसीलिए its goal of cutting Putin's land bridge ये अचीव नहीं कर पाएगा यूक्रेन। अब इसके ना जो ये क्लस्टर म्यूनिशंस हैं, इसके कुछ एथिकल इम्प्लीकेशंस हैं। एथिकल इम्प्लीकेशंस क्या हैं? जैसे कि मैंने आपको बताया, ये ना डिफ्रेंशिएट नहीं करता कि कौन सिविलियन है या कौन मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, ये कभी भी फट जाता है। तो इसीलिए ये बोल रहा है कि सच वेपन्स, एक second, such weapons blurs the moral and ethical lines. Ukraine हो चाहे रशिया हो, कोई भी साइड अब कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं है, चाहे इसके कोई भी एथिकल इम्प्लीकेशंस हों। ये आज हमने चार आर्टिकल्स को अच्छे से समझा, जो कि आप इस्तेमाल करेंगे मेंस में भी और प्रीलिम्स में भी। आज के डिस्कशन में इतना ही है। थैंक यू फ्रेंड्स, हम कल मिलेंगे फिर से नए आर्टिकल्स के साथ।